Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने, आज होली है, पहले सबसे पहले wish you a happy Holi to every aspirant. But Holi है but still studies must go on. तो आज हम लेक्चर होली के दिन भी लेके आए हैं और आज भी हम सीधे टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे without wasting your time. Okay, तो आज जो मेरा लेक्चर होने वाला है, देखिए इस पर क्वेश्चन आने के चांसेस सबसे ज़्यादा इसीलिए हैं क्योंकि आप देखते हैं गवर्नमेंट बहुत सारे टारगेट, इंडिया के टारगेट सेट होते हैं। जैसे हम टीबी मुक्त भारत बनाएंगे, मतलब एलिमिनेशन ऑफ टीबी, मलेरिया को हटाएंगे, ऐसे गवर्नमेंट ऐसे बहुत सारे टारगेट्स बनाती है, एक गोल अचीव करती है कि भाई इस गोल तक या इस टारगेट तक हम ये चीज़ अचीव कर लेंगे। तो टारगेट के ईयर्स कब तक होते हैं वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और डायरेक्टली क्वेश्चन स्टेट सर्विसेज में, एसएससी में, यूपीएससी में डायरेक्ट एक Current Affairs related question आ जाता है। तो चलिए डिस्कस करते हैं, देखते हैं ऐसे अपकमिंग goals और टारगेट गवर्नमेंट के कौन से। छोटा सा लेक्चर है, एंड तक देखना, आपको सारे टारगेट्स में याद करने का ट्रिक भी बता दूंगा। ओके, तो let's start. तो सबसे पहली सबसे इंपॉर्टेंट टारगेट मैं बता दूं, देखिए अच्छी भी बात है, हम ग्रीन एनर्जी Environment फ्रेंडली की बात करते हैं। सो गवर्नमेंट ने जो टारगेट रखा है वो रखा है कि हम इथेनॉल विथ पेट्रोल को ब्लेंड करेंगे, मतलब मिक्स करेंगे, मतलब 80% पेट्रोल होगा, 20% इथेनॉल उसमें मिक्स किया जाएगा। ओके, ये चीज़ गवर्नमेंट अचीव कर लेगी। कब तक अचीव कर लेगी कि भाई 20% इथेनॉल मिक्स होगा पेट्रोल में, ये गवर्नमेंट अचीव कर लेगी 2025 तक। ये गवर्नमेंट का टारगेट है। सीधा पूछा जाएगा ब्लेंडिंग जो इथेनॉल और पेट्रोल में गवर्नमेंट का प्लान है कब तक अचीव कर लेगी 20% का टारगेट जो गवर्नमेंट ने रखा है, तो आंसर होगा 2025। बड़ा अच्छा टारगेट है 2025, याद करना भी आसान है। और एक और बात मैं आपको बता दूं, इसके साथ एक फैक्चुअल क्वेश्चन कि इंडिया का पहला इथेनॉल प्लांट कहां बन रहा है, ये भी आपको याद रखना है, वो है बिहार में, पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट है, बिहार आपको याद रखना है। ये भी स्टेट सर्विसेज में आ सकता है क्वेश्चन। ओके, चलिए नेक्स्ट टारगेट में आते हैं। 2025 चला तो एक और 2025 का टारगेट मैं आपको बता देता हूं। टीबी को एलिमिनेट करना है गवर्नमेंट को, याद रखिए। तो एंड ट्यूबरक्लोसिस, गवर्नमेंट टीबी को खत्म कर देगी कब तक? सेम जब तक ब्लेंड कर रही है, मतलब 2025 तक। ओके, तो ये तो आप याद कर लोगे, 2025 दोनों सेम है। बट एक और क्वेश्चन आता है कि वर्ल्ड टीबी डे कब मनाया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो वर्ल्ड टीबी डे हम मनाते हैं 24 मार्च को। तो अभी मार्च चल रहा है तो 24 मार्च को वर्ल्ड टीबी बनाएंगे। ओके, तो उस टाइम पर आपको थीम याद करनी है 24 मार्च को जो आएगी। ओके, और एक और बता दूं, इंडिया ने 2025 में बोला कि हम टीबी को एलिमिनेट कर देंगे, तब जबकि डब्ल्यू एच ओ का जो टारगेट है वो है 2030 तक। ठीक है, तो इंडिया 5 साल पहले ही अचीव कर लेगी इस टारगेट को। बड़ी अच्छी बात है, देखते हैं इंडिया अचीव कर पाती है कि टीबी खत्म हो जाएगा इंडिया से 2025 तक। ओके, अब 2025 हो गया, अब अगले टारगेट में बताता हूँ 5 साल और आगे, that is 2030 तक। अब अभी टीबी खत्म किया तो एक और बीमारी में ले आता हूँ, मलेरिया। इंडिया का गोल है कि भाई वो एलिमिनेट करेगी क्या, मलेरिया। और ये इंडिया अपने goals बना रही है, ऐसा नहीं कि वर्ल्ड के goals बना रही है बैठ के, खुद की कंट्री में गोल ये टारगेट्स हैं गवर्नमेंट के, इंडिया के। ठीक है, तो मलेरिया को एलिमिनेट करेंगे अगेन 2030 तक।
तो 2025 के मैंने बता दिए, अब 2030 के goals आते हैं। ओके, और एक क्वेश्चन और याद कर लो, कभी स्टेट सर्विसेज में या एसएससी वगैरह में आ सकता है कि वर्ल्ड मलेरिया डे कब बनाते हैं, तो ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को बनाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 2030 का एक और बताऊंगा मैं आपको, अब ये बताया मैंने आपको। तो अगला है एड्स। एड्स गवर्नमेंट कब तक एलिमिनेट कर देगी इंडिया से, गवर्नमेंट का टारगेट क्या है, सेम 2030। तो देखिए याद करने की ट्रिक बन रही है, सब एक सिमिलर से लग रहे हैं। और वर्ल्ड एड्स डे ये तो सबको पता होगा, मेरे ख्याल से हर स्टूडेंट को जो भी लेक्चर देख रहा होगा, वर्ल्ड एड्स डे हम मनाते हैं फर्स्ट दिसंबर को, जिसको नहीं पता वो याद कर ले। ओके, और एड्स का फुल फॉर्म बहुत सिंपल सा, acquired immuno deficiency syndrome, I think ये भी सबको पता होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं, गवर्नमेंट का अगला गोल, अगला टारगेट 2030 में है। तो एक और बीमारी, एक और चीज मैं लेके आऊँ, रेबीज। रेबीज आप सबने सुना होगा। तो गवर्नमेंट इंडिया जो है एलिमिनेट करेगी रेबीज, जो डॉग मेडिएटेड रेबीज होती है। आपको पता है रेबीज बंदर के काटने से भी होती है, याद रखिएगा, डॉग से भी होती है और भी जगहों से होती है, बट डॉग मेडिएटेड रेबीज जो है गवर्नमेंट इसको एंड कर देगी इंडिया में 2030 तक। तो गवर्नमेंट का ये टारगेट है, इंडिया का ये टारगेट है, ठीक है। चलिए, तो सारे क्वेश्चन आ सकते हैं आपके एग्जाम में। ओके, और this is very very important, ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा ही आएगा और बहुत सारे स्टेट सर्विसेज में आ भी रहा है अभी जो एग्जाम चल रहे हैं। इंडिया का टारगेट जो है वो नेट जीरो एमिशन का टारगेट गवर्नमेंट का कब तक में गवर्नमेंट इसको अचीव कर लेगी इंडिया 2070 तक, स्टार लगा लो 2070, 110% क्वेश्चन पूछा जाएगा। और ये गवर्नमेंट ने टारगेट 2021 में एक सबमिट हुई थी U N F triple C की, ओके, और U N F triple C की जो क्लाइमेट समिट थी वो ग्लासगो में हुई थी 2021 में। कॉप 26 समिट थी, याद देखिए अभी इजिप्ट में हुई है 2022 की, बट 2021 की मैं बात कर रहा हूँ जो कॉप 26 हुई थी, अभी तो कॉप 27 हुई है, that is conference of parties, okay, meeting को हम कहते हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। तो उसकी जो मीटिंग हुई थी वहां पर ये टारगेट गवर्नमेंट ने सेट किया है। So this is very important. कब सेट किया? 2021 में कॉप 26 की समिट में ग्लासगो में 2070 तक हम नेट जीरो एमिशन कर लेंगे। This is very important, star लगाओ इस पर, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में डायरेक्ट आएगा। तो अभी तो 2070 वाला मैंने बता दिया है। अब आपको पता होगा देश आजाद कब हुआ, कहेंगे सर 1947 में, 100 साल मतलब 2047, 2047, ओके। तो गवर्नमेंट ने अपने पंच प्रण बनाए हैं, ठीक है, पांच प्रण लिए हैं गवर्नमेंट ने, फाइव पंच प्रण जिसे कहते हैं, पांच प्रण, ओके। और जो गवर्नमेंट अगले 25 साल में, मतलब 22 में ये बात बोली गई है, मतलब 2047 तक, 2047 तक, 2047 तक गवर्नमेंट अचीव कर लेगी। तो पूछा जाता है पंच प्रण के टारगेट कब तक के लिए, तो 2047 तक। आप कहेंगे सर पांच टारगेट्स हैं क्या क्या? पहला टारगेट है कि हमारा गोल होगा डेवलप्ड इंडिया का, अभी डेवलपिंग है, हम डेवलप्ड इंडिया बनेंगे, ओके। हम कॉलोनियल माइंडसेट के जो ट्रेसेस हैं उसको रिमूव करेंगे, आज भी आप देखिए नाम आम भी चेंज होते रहते हैं, जो कॉलोनियल माइंडसेट है। ओके, थर्ड है प्राइड इन आवर रूट्स, अपनी रूट्स पर हमें प्राइड होना चाहिए। ओके, ठीक है। फोर्थ, यूनिटी से रहेंगे, यूनिटी बोला गया है। और फिफ्थ बोला sense of duty among the citizens, एक सेंस ऑफ ड्यूटी होनी चाहिए सिटीजन्स को, इवन सीएम को, पीएम को, सबको बीइंग अ सिटीजन देश के लिए याद रखिएगा एक ड्यूटी प्ले करनी चाहिए। तो ये पांच जो पांच प्रण है याद रखिएगा, जो अमृत काल के पांच प्रण लिए गए हैं, ये आपको याद रखना है, 2047 तक अचीव करना है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, गवर्नमेंट सबके घर में वाटर टैप्ड कनेक्शन, मतलब पानी टैप वाटर के थ्रू कनेक्शन प्रोवाइड कर देगी हर हाउस होल्ड में। कब तक? 2024 तक। ये भी आपको याद रखना है, 2024 तक गवर्नमेंट ये प्रोवाइड कर देगी। और ये किस मिशन के अंदर गवर्नमेंट कर रही है वो भी बताता हूं मैं, Jal Jeevan mission. Okay, ministry of Jal Shakti के अंदर याद रखिए जल जीवन मिशन, तो ये आपको याद रखना है, जल जीवन मिशन के अंदर गवर्नमेंट ये टारगेट अचीव कर लेगी। This is also very important mission. Okay, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, गवर्नमेंट ने बोला है, आप सबने ऑल इंडिया रेडियो सुनते होंगे, A I R, all India radio, उसको गवर्नमेंट रिवैम्प करने वाली है। ओके, और उसकी अगर यार ये डिजिटल रेडियो जो है वो आएगा 2024 तक, मतलब government will launch digital radio by 2024। अभी ऑल इंडिया रेडियो है, ठीक है, डिजिटल रेडियो आएगा तो उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है, बहुत क्लियर रहेगा। ओके, जो ऑल इंडिया रेडियो आप देखते हैं कहीं खर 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 आती रहती है आवाज़ें, वो बहुत क्लियर हो जाएंगी। तो डिजिटल रेडियो गवर्नमेंट 2024 तक ले आएगी और ऑल इंडिया रेडियो को रिवैम्प कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट टारगेट है। कुछ रेलवे से इंपॉर्टेंट टारगेट बताता हूँ। रेलवे, रेलवे भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। रेलवे में अब रेलवे आपको पता हो इलेक्ट्रीफाई करने का प्लानिंग चल रहा है कि रेलवे को पूरी तरीके से इलेक्ट्रीफाई कर दे गवर्नमेंट। ओके, उसका टारगेट क्या है? इंडिया ने रेलवे में टारगेट बनाया जो ब्रॉड गेज रूट्स है। अब कहेंगे सर ब्रॉड गेज रूट्स, देखिए गेज अलग अलग टाइप होता है, स्टैंडर्ड गेज होता है, ब्रॉड गेज होता है, ठीक है। तो ब्रॉड गेज में बताता हूँ, दो ट्रैक के बीच में अगर आपका जो, दोनों के बीच में डिस्टेंस है वो 1676 एम एम हो, मतलब 5 फीट 6 इंच के बराबर उनके बीच में डिस्टेंस हो, ठीक है, तो आपको याद रखना उसको हम ब्रॉड गेज कहते हैं, ठीक है। तो ब्रॉड गेज में जितनी भी रेलवे ट्रेन चल रही है उसको इलेक्ट्रीफाई गवर्नमेंट कर देगी 2023 तक, 100% कर देगी, ऐसा गवर्नमेंट का टारगेट है। ओके, और पूरी तरीके से रेलवे को 100% इलेक्ट्रीफाई कर देगी 2024 तक। तो याद रखना है ब्रॉड गेज में 2023 और पूरी तरीके से रेलवे को इलेक्ट्रीफाई कर दिया जाएगा 2024 तक, बड़ी अच्छी बात है। और एक और टारगेट आगे सेट किया, रेलवे खुद नेट जीरो एमिशन, रेलवे का net zero emission railway achieve कर लेगी 2030 तक। तो this is again very important, net zero emission, net zero carbon emitter की मैं जो बात कर रहा हूं, ओके, नेट जीरो एमिशन आप याद कर सकते हैं 2030 तक रेलवे अचीव कर लेगी। तो दोनों पॉइंट याद रखना है, ठीक है। इंडिया का 2070 का टारगेट है, बट रेलवे का 2030 का ही टारगेट है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब कुछ स्टेट्स और इनका भी देख लेते हैं। जैसे मुंबई ने क्या बोला, ठीक है, इंडिया 2070 पे अचीव करेगी, 2070 पे नेट जीरो एमिशन। मुंबई जो है वो नेट जीरो कार्बन एमिशन जो है वो अचीव कर लेगी 2050 तक। ओके, तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट का 2050 तक अचीव करने का प्लान है, मुंबई अचीव कर लेगी, ऐसा बोला गया है। तो देखिए ये भी आ सकते हैं एग्जाम्स में स्टेट को कि करंट में न्यूज में है, ये सब Current Affairs में आ रहे हैं। ओके, नेक्स्ट हिमाचल प्रदेश, अभी वहां पर कांग्रेस की गवर्नमेंट बनी और कांग्रेस की गवर्नमेंट सुक्खू जो अभी वहां के पीएम सीएम बने हैं, आते उन्होंने बोल दिया कि भाई हिमाचल प्रदेश पहला ग्रीन एनर्जी स्टेट होगा 2025 तक। तो ये उनका टारगेट है। हिमाचल प्रदेश में भी आ सकता है, Current Affairs में भी आ सकता है कि पहला green state, remember green energy state कौन बनने वाला है, हिमाचल प्रदेश। कब तक बन जाएगा, 2025 तक। डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे Current Affairs में पूछ लेंगे क्वेश्चन, याद रखिएगा। और टारगेट भी 25 तक है, तो 25 तक के जितने भी एग्जाम्स होंगे गवर्नमेंट के टारगेट है उन सब में पूछा जाएगा क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट हमने आपको पता होगा सिंगल, सिंगल यूज प्लास्टिक जो था उसको बैन कर दिया है। इंडिया ने कब बैन किया सिंगल यूज प्लास्टिक, ये भी आपको याद रखना, डेट याद रखना, एग्जाम पूछ सकता है। फर्स्ट जुलाई 2022, ऑप्शन दे देंगे फर्स्ट जुलाई 2022, फर्स्ट जुलाई 2021, ऐसे ऑप्शंस दे देंगे तो आपको सही मार्क करना है। अभी रिसेंटली हुआ है तो इसलिए ये एग्जाम में आएगा आपके, ठीक है। आगे इंडिया फार्मर की डबल इनकम कर देगी, डबलिंग द फार्मर इनकम, ये गवर्नमेंट का टारगेट था पहले से, 2022 में अचीव कर लेंगे। आप कहेंगे सर ये तो ये निकल गया, बिल्कुल निकल गया, बट गवर्नमेंट का टारगेट अब अचीव हुआ है नहीं हुआ है तो गवर्नमेंट डाटा देगी, बट 2022 तक का गवर्नमेंट का टारगेट था कि हम फार्मर्स की इनकम डबल कर देंगे, तो ये भी पूछा जा रहा था बहुत बार एग्जाम में, ठीक है। एक है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की मैं बात कर रहा हूं, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर है। मैं आपको बता दूं ये जो स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ दैट इज प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, ओके, इसका टारगेट जो था वो था कि हम हर गांव में पक्का हाउस दे देंगे, मतलब एक घर प्रोवाइड कर देंगे लोगों को 2022 तक। तो गवर्नमेंट वो अचीव नहीं कर पाई, तो गवर्नमेंट इसको यार एक्सटेंड कर दिया कि अब हम इसको अचीव करेंगे 2024 तक। ओके, कहने का मतलब गवर्नमेंट पक्का हाउस हर रूरल फैमिली को अब प्रोवाइड करेगी 2024 तक। पहले 2022 का टारगेट था बट उसको चेंज किया है ट्वेंटी, 2024 तक। तो पूछा सकता है अभी टारगेट क्या हो गया है, तो 2024 है। ओके, ऐसी एक और स्कीम थी पीएम कुसुम, ठीक है, पीएम कुसुम स्कीम की मैं बात कर रहा हूं, this is also very important. इसका भी जो टारगेट था वो 2022 था। ओके, इसको भी गवर्नमेंट ने चेंज कर दिया है और टारगेट अब जो रख दिया है गवर्नमेंट ने वो रख दिया है मार्च 2026। कहेंगे सर पीएम कुसुम था क्या, मैं आपको बता दूं यहां पर गवर्नमेंट क्या कर रही थी, सोलर कैपेसिटी अपनी 30,800 मेगावाट की सोलर कैपेसिटी बढ़ाने की बात कर रही थी। कैसे? ऐसे कर रही थी कि ऑफ ग्रिड, याद रखिए ग्रिड से कनेक्ट नहीं करेगी। जैसे आप मान लीजिए ये आपका गांव है, यहाँ पे सोलर वाटर पंप्स लगाए जाएंगे और ऑफ ग्रिड मतलब एक ग्रिड ये लगी हुई है और इसके लिए सोलर वाटर पंप लगा हुआ है, मतलब यहीं पर ग्रिड्स लगी हुई हैं और यहीं सोलर वाटर पंप लगा हुआ है, ऐसा नहीं कोई मेन ग्रिड से कनेक्टेड है। ओके, तो ऐसे off grid remember solar pumps लगाए जाएंगे रूरल एरियाज में, उसके लिए ये पीएम कुसुम था। उसके थ्रू सोलर कैपेसिटी अराउंड 30,800 मेगा, मेगावाट गवर्नमेंट जनरेट करने वाली थी। ओके, बट अब इसका टारगेट 2026 तक कर दिया गया है, 2026 तक। PM Kusum scheme ministry of new and renewable energy के अंदर आती है। ओके, तो ये भी अभी न्यूज में है इसलिए मैंने आपको बताया, करंट के लिए आ सकता है क्वेश्चन, कब तक एक्सटेंड किया गया है, 2026 तक। ओके।
इंडिया ने बोला है कि हम डीजल को रिप्लेस कर देंगे। एग्रीकल्चर में जो डीजल का इस्तेमाल होता है, ठीक है, आपको देखते होंगे डीजल का हर जगह एग्रीकल्चर में, तो आज आप देखिए इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी डीजल का इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। तो ये जो डीजल का इस्तेमाल है उसको रिप्लेस कर देंगे बाय रिन्यूएबल एनर्जी एग्रीकल्चर की फील्ड में, ठीक है। तो कब तक कर देंगे? 2024 तक। ये गवर्नमेंट का टारगेट 2024 तक एग्रीकल्चर में जहां जहां डीजल होता है वो सब रिप्लेस कर दिया जाएगा और रिन्यूएबल एनर्जी को यूज किया जाएगा। टिल 2024 ये गवर्नमेंट टारगेट अचीव कर लेगी। Okay, this also very important. हर दिन न्यूज़ में चलता रहता है, अपोजिशन पार्टी बोलती रहती है, आपने भी सुना होगा 5 ट्रिलियन इकोनॉमी, 5 ट्रिलियन इकोनॉमी ये कब तक अचीव होगी? देखिए वैसे तो आप कुछ लोग कहेंगे सर जुमला है 5 ट्रिलियन इकोनॉमी का, बट मैं आपको बता दूं जो गवर्नमेंट डाटा बोल रही है, पीआईबी की वेबसाइट पे आप खोलोगे तो उसमें क्लियरली लिखा हुआ है, ठीक है, PIB ministry of home affairs की पीआईबी में लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट अपना 5 ट्रिलियन इकोनॉमी अचीव कर लेगी 2025 तक। ओके, तो ये क्वेश्चन आ सकता है, इसका आंसर आपको 2025 ही लगाना है क्योंकि पीआईबी में लिखा हुआ है 2025 तक गवर्नमेंट ये अचीव कर लेगी। अब अचीव करे नहीं करे, देखो आपको तो एग्जाम क्रैक करना है तो आपको तो याद करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने एक बड़ी अच्छी बात बोली, क्या बोला कि भाई इंडिया जो है वो एनर्जी इंडिपेंडेंट नेशन हो जाएगी। अच्छी बात है, हम रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाएंगे तो इंडिपेंडेंट हो जाएंगे हम। अभी कितने सारी बाहर कंट्री से डिपेंडेंट है, इंपोर्ट करते हैं इतना सब ऑयल वगैरह, वो हम इंडिपेंडेंट हो जाएंगे कब तक? 2047 तक, जब 100 साल हो जाएंगे आज़ादी को, वो अमृतकाल की जो बात कर रहे हैं तब तक। ओके, तो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट टारगेट है, ये भी पूछा जा सकता है आपसे क्योंकि सब अभी करंट में न्यूज में चल रहा है। ओके, अगला, this also very important, old target but very important, ठीक है। India target to reduce the use of hydrofluorocarbon HFC को 80% तक गवर्नमेंट रिड्यूस कर लेगी, कब तक? 2047 तक। देखिए बड़ा आसान है ना, 2047 बहुत सारे टारगेट्स हो रहे हैं, 2030 बहुत सारे टारगेट हो रहे हैं, 2025 हो रहे हैं, तो याद करना आपके लिए आसान होगा। ऑप्शन देखिए आप सही आंसर मार्क कर सकते हो। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट, अभी आपको पता होगा न्यूक्लियर पावर प्लांट्स न्यूज में चल रहे हैं। मेरा मानना है न्यूक्लियर पावर प्लांट्स पढ़ लेना, है ना, एग्जाम में जरूर आएगा। ओके, तो अभी एक नया न्यूक्लियर पावर प्लांट मैं बता दूं, नॉर्थ इंडिया का पहला नया, नॉर्थ इंडिया का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट जो कि हरियाणा में गोरखपुर में बन रहा है। हाँ, गोरखपुर सुन के यूपी मत लगा देना, हरियाणा गोरखपुर में बना रहा है, यही पूछा सकता है कहाँ बन रहा है पहला न्यूक्लियर प्लांट नॉर्थ इंडिया का, हरियाणा गोरखपुर। ओके, अब दूसरा जो न्यूज में है वो ये बोला गया कि 20 new nuclear power plants commission हो जाएंगे कब तक? 2031 तक। तो 20 नए न्यूक्लियर पावर प्लांट्स आ रहे हैं, तो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्वेश्चंस भी ज़्यादा हो जाएंगे। तो न्यूक्लियर पावर प्लांट आपसे एमसी उसमें भी पूछ सकते हैं, इंटरव्यूज वगैरह में पूछ सकते हैं, आपको पता होना चाहिए एनर्जी के बारे में कि 20 न्यू न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जो हैं गवर्नमेंट 2031 तक कमीशन कर देगी। Okay, next, this is again very important. गांव में रहते हो, नेट नहीं चलता होगा, आप लोग बोलते होगे, तो देखो गवर्नमेंट का टारगेट है कि हम ऑल विलेजेस को ऑप्टिकल फाइबर से कनेक्ट कर देंगे 2025 तक। ओके, तो सारी विलेजेस जो हैं वहाँ पे इंटरनेट होगा आपके, ईजिली आप देख सकते हो, मेरे लेक्चर भी ईजिली आप वहाँ पर वॉच कर पाओगे। वैसे अभी भी चलता है बट स्टिल बहुत से विलेजेस जहाँ पर कनेक्टिविटी नहीं है। ओके, नेक्स्ट, अब कुछ स्टेट लोकल का बता दूं, जैसे उड़ीसा की मैं बात करूं तो उड़ीसा के दो टारगेट मैं आपको बताता हूं। उड़ीसा बोलती है कि भाई हम अपने आप को स्लम फ्री, स्लम हमारे नहीं रहेगा, स्लम फ्री हम अचीव कर लेंगे 2023 तक, ठीक है, ये उड़ीसा गवर्नमेंट कह रही है, नवीन पटनायक जी हैं वो कह रहे हैं। ऐसे उड़ीसा ये भी कह रही है कि हम चाइल्ड मैरिज जो है, स्टेट को चाइल्ड मैरिज फ्री कर देंगे, ओके, उसको हटा देंगे, चाइल्ड मैरिज एक भी नहीं होगी, कब तक, 2030 तक ये अचीव कर लेंगे। ओके, तो remember Odisha government plans to make state child marriage free by 2030। तो उड़ीसा के एग्जाम में तो जरूर आ सकता है, जो उड़ीसा से देख रहे हैं वो तो जरूर याद रखें। ओके, और याद रखिए नेशनल लेवल पे भी क्वेश्चन पूछा सकता है क्योंकि करंट में न्यूज़ में है। ओके, और तो यहाँ पर जो उड़ीसा का था वो मेरा लास्ट था। ओके, तो ये जितने भी टारगेट्स इंपॉर्टेंट है वो मैं डिस्कस करता हूँ। पॉलिटिकल एजेंडा में जो बड़ी बड़ी बातें मिनिस्टर्स बोलते रहते हैं वो टारगेट्स नहीं होते हैं। ओके, तो ये टारगेट्स थे, प्राइम मिनिस्टर ने जो टारगेट बोले हैं, पीआईबी में जो मेंशन है वो मैंने आपके सामने कवर किए हैं। ओके, तो यहाँ पर मेरा लेक्चर कंप्लीट होता है। तो I hope ये टारगेट्स आपने याद कर लिए होंगे। सर इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी? अरे टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, तुरंत जाओ वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ को। प्लस मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया है कमेंट। ओके, अब मैं आगे आपको बात बताऊं कुछ कि अगर आप चाह रहे हैं हमें कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर हम कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, दस रुपये पाँच रुपये जो भी आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, इट्स अप टू यू, आप ज़्यादा भी कर सकते हैं अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग। ओके, तो यह हमारा फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम नंबर है, if you want to contribute आप हमें कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं चैनल की ओर अगर आप कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हो तो। ओके, और अब मैं आपको बताने वाला हूँ आगे मेरे नोट्स के बारे में, that is handwritten notes. याद रखिएगा जो ये मिलने के बाद, याद रखिएगा अगर आपने प्रिपरेशन की हुई है मेरे चैनल से, आपको हेल्प मिल रही है, तो ये नोट्स आपको और मिल जाए। इसकी पीडीएफ भी अवेलेबल है, आप चाहे तो पीडीएफ भी ऑर्डर कर सकते हैं, अगर आप हार्ड कॉपी नहीं चाहते हैं तो पीडीएफ भी मिल जाएगी आपको हर सब्जेक्ट की, जो सब्जेक्ट आप बोलोगे उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी अपडेटेड वर्जन में, करंट अफेयर से लेके पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, सब कुछ। और हार्ड कॉपी चाहते हो तो कोरियर भी हो जाएगी ऑल ओवर इंडिया। ओके, तो आप नोट्स को ऑर्डर कर सकते हो। नोट्स मिलने के बाद आपको एग्जाम क्रैक करना, कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो, स्टेट सर्विसेज, यूपीएससी, एसएससी, कोई भी एग्जाम दे रहे हो जहाँ जनरल स्टडीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल उसी के लिए बनाई गई है बुकलेट। ओके, कोई डाउट क्वेरी कमेंट कर दो, मैं आंसर दूंगा उन कमेंट्स का। ओके, प्लस आप Whatsapp भी कर सकते हो मुझे। प्लस अगर आपको वीडियो लेक्चर्स चाहिए हो, ओके, क्योंकि सर समझना है कैसे चीज़ें समझ में आए ज़्यादा बेटर है, तो नोट्स के साथ अगर लेक्चर्स भी मिल जाएँ तो बिल्कुल अभी ऑफर भी चल रहा है, आप मेरे लेक्चर्स देख सकते हो। Application को डाउनलोड कर लो तुरंत, that is Dewashish classes, link description box में, ऐप को डाउनलोड करो, वहां पर मेरी सारी क्लासेस जो है आपको अवेलेबल हो जाएगी। आईफोन यूजर हो तब भी मिल जाएगी, Android Users हो तब भी मिल जाएगी, अगर Laptop पे देखना चाहते हो तब भी मेरा ऐप वहां पर भी वर्क करेगा। ओके, प्लस यूपीएससी प्रिपरेशन कर रहे हो, एक बार ऐप को जरूर विजिट करो यार, वहां पर यूपीएससी के कोर्सेज अवेलेबल हैं, नोट्स चाहिए यूपीएससी के वो भी अवेलेबल हैं, तो एक बार ऐप को विजिट करो, मैं आपको यहाँ पर पर्सनल लेवल पे गाइड भी करूंगा। ओके, तो यहाँ पर जो हमारे टारगेट्स थे, ठीक है, वो मैंने कंप्लीट कर दिए। कुछ मैंने कमेंट्स पढ़े हैं जिन्होंने डिमांड की है, उस पर भी पीडीएफ मेरी बन रही है। ओके, बहुत जल्दी मैं वो लेक्चर आपके सामने ले आऊँगा।
बट याद रखिएगा जो लेक्चर आप लोग नहीं करते हो कमेंट, बट मुझे लगता है एग्जाम में आ सकता है तो वो मैं कवर कर देता हूँ पहले। ओके, इसमें आपको एग्जाम में, अ, कम मार्क्स ना रह जाए। प्लस जो आपने कमेंट किए, जो किसी किसी के डाउट है, ये टॉपिक वो टॉपिक, मैं सारे टॉपिक पढ़ रहा हूँ, उसके अकॉर्डिंग वो लेक्चर्स आ जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी तक इसने कमेंट नहीं हो, कमेंट कर दो भाई, तुम्हारा भी टॉपिक पढ़ के हो सकता है लेक्चर बन जाए उस चीज़ पर। ओके, वीडियो को आप ज़रूर शेयर करें। देखिए आप जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना हमारे लिए बेनिफिट होगा। हम बहुत मेहनत करते हैं पीडीएफ को बनाने में, लेक्चर्स को बनाने में। अगर आप भी हमें सपोर्ट करेंगे तो ये लेक्चर्स हम और आगे तक ले जा पाएंगे। कोई डाउट क्वेरी है वो भी कमेंट करिए, और कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन है, अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं Whatsapp कर सकते हैं, और टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें आप हमारे इस लेक्चर्स की अगर पीडीएफ चाहते हो तो। So happy Holi once again, wish you a happy Holi to everyone, और thank you, और do like our channel, subscribe our channel, like this video. Thank you.